अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू recipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही जूसी chicken pakora बनाने की बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार recipe. ये Chinese chicken pakora बनेगा, बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत ही टेंडर बनता है, तो recipe बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। Eid special recipe है तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चिकन ले लेंगे। तो यहाँ पर जो मैं चिकन यूज़ कर रही हूँ इसमें ज़्यादातर जो बोटियाँ मैंने यूज़ की हैं वो बोनलेस है और थोड़ी सी बोटियाँ मैंने हड्डियों वाली यूज़ की हैं, वो जस्ट दिखाने के लिए कि आप कोई भी इसमें चिकन यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो बोनलेस यूज़ कर लीजिए, चाहे तो हड्डी वाला, जिस तरह से मिक्स होता है। तो अच्छी तरह से पहले इसको धो लेंगे, उसके बाद हमने इसमें डालने हैं सॉसेस। सॉसेस में सबसे पहले हमने इसमें ऐड कर देना है चिली सॉस। ये तकरीबन फोर टेबल स्पून के बराबर मैंने इसमें ऐड किया है। जूसी बनाना है तो ज़रा ज़्यादा ही ऐड करेंगे। चार टेबल स्पून ही इसमें मैंने ऐड कर दिया है सोया सॉस। इसके साथ इसमें ऐड कर देंगे सिरका। सिरका लिया है यहाँ पर एक टेबल स्पून के बराबर। इसके बाद इसमें नमक ऐड कर देंगे, हस्बे ज़रूरत ऐड कर लीजिएगा। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे काली मिर्च, पिसी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे। साथ ही इसके ऐड कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च और जितने भी स्पाइसेस हैं आप अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करना स्टार्ट करेंगे। तो बहुत अच्छे से मिक्सिंग करनी है इस टाइम पर। तकरीबन आपने पाँच से सात मिनट इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। मसल मसल के इसके ऊपर सारे हमने इंग्रेडिएंट्स लगाने हैं। इसके बाद हमने इसको कवर करके रख देना है तकरीबन आधे घंटे तक, और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अगर ओवरनाइट रख लेंगे तो जितने भी इसमें हमने जूसीज़ ऐड किए हैं वो अच्छी तरह से रच बस जाएंगे चिकन में। तो आपने जैसे ही इसको मैरिनेट करना है तो इसको स्टे ज़रूर दिलवाना है। फटाफट से आपने इसको फ्राई नहीं करना, वरना फिर जो मसाले हैं वो अंदर तक नहीं जाएंगे। अच्छी तरह से इसको कवर करके मैंने रख दिया था दो घंटे के लिए, और जैसे ही ये बहुत अच्छे से मैरिनेट हुआ है तो इसको फ्राई करना स्टार्ट करेंगे। और इस तरह से बोटियां ऐड कर देंगे। इसके अंदर ही जो जूसेस हैं उसी में ये बहुत अच्छे से टेंडर हो जाएगी। अभी हमने इसको हल्का सा रोस्ट करना है ताकि ये अच्छी तरह से नरम हो जाए। उसके बाद हमने इसको क्रिस्पी बनाने के लिए क्या लगाना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो सारी ही चिकन मैंने इसमें ऐड कर दी है। इसके बाद मैं इसको कवर करके रखूँगी और अपने ही जूसेस में ये बहुत अच्छे से पक जाएगा। इसका जो ऑयल है वो भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, फ्राइंग के दौरान हम ये वाला ऑयल भी ऐड कर लेंगे। अच्छी तरह से देखिए मैंने इसे कवर कर दिया है। तकरीबन पाँच मिनट तक हमने इसको बहुत अच्छे से कुक करना है। बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको कुक कर लेंगे। तो देखिए पानी ड्राई हो चुका है, ऑयल अलग हो चुका है। हल्का सा इसको थोड़ा सा हमने और कुक कर लेना है ढक्कन हटाकर। तो जिस तरह से Eid पर कुछ स्पेशल बनाया जाता है और काफ़ी ज़्यादा डिशेस बनाई जाती हैं, तो ये वाला काम आप एक दिन पहले करके भी रख सकते हैं। हल्का हल्का सा इसको फ्राई कीजिए, इसको ठंडा कीजिए, किसी भी बॉक्स में डालकर आप रख लीजिए। उसके बाद आपने इसको किस तरह से फ्राई करना है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
तो चिकन बहुत अच्छे से टेंडर हो चुका है। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा होगा, इसमें हमने ऐड कर देना है कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर मैंने यहाँ पर तकरीबन ऐड कर दिया था फोर टू फाइव टेबल स्पून के बराबर। ज़्यादा भर के अभी ऐड नहीं करेंगे, अगर रिक्वायर्ड होगा तो ऐड करेंगे। बस इतना हमने ऐड करना है, ऊपर अच्छे से स्टे करें। यहाँ पर एक अदद ले लेंगे अंडा और वो इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद अच्छे से हमने मिक्सिंग करनी है। तो पहले हमने इसकी खाली ही मिक्सिंग करनी है अंडे के साथ, अभी हमने कोई भी पानी वगैरह ऐड नहीं करना। पहले हम जस्ट इसको मिक्स करेंगे, उसके बाद अगर हमें लगेगा कि ज़रूरत है तो इसमें पानी ऐड कर लेंगे, या फिर ये जो बचे हुए सॉसेस थे वो मैंने इसमें ऐड कर लिए हैं। क्योंकि जब मैंने बोटियों को पहले फ्राई किया था तो वन बाय वन करके ऐड किया था और सारे सॉसेज ऐड नहीं किए थे। तो अच्छी तरह से देखिए इस टाइम पर मिक्सिंग हो जाएगी। अगर आपके पास सॉसेज बचें तो ठीक है, वरना फिर पानी के साथ मिक्सिंग कर लीजिएगा। तो अच्छी तरह से देखिए मैं मिक्सिंग कर लूँगी। इसके बाद हमने इसमें ऐड करने हैं थोड़े से तिल। तो ये वाइट तिल अगर आपके पास मौजूद हों तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। dawat स्पेशल recipe बन जाती है, देखने में अच्छा लगता है और पता चलता है कि कुछ स्पेशल बनाया है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्सिंग करने के बाद इनको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ऑयल गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था और जैसे ही ऑयल गर्म होगा तो इनको वन बाय वन ऐड करना स्टार्ट कर देंगे। इसी में मैंने जो बचा हुआ ऑयल था वो भी ऐड कर लिया था। तो इस Eid पर आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत आसान सी और बहुत ही मज़ेदार सी recipe है। मेहमान भी बहुत खुश होंगे कि आपने बहुत ही स्पेशल recipe बनाई है। तो अच्छी तरह से एक साइड से फ्राई करेंगे, जिस तरह से पकोड़े फ्राई किए जाते हैं। चिकन जो है वो ऑलरेडी बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। बस इस तरह से टर्न करते जाएंगे, अच्छा सा कलर दे देंगे। तो ये चिकन बहुत ही सॉफ्ट बनती है अंदर से, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बनती है और यकीन मानिए चिकन ब्रोस्ट से बहुत ही डिफरेंट recipe है। बहुत आसान सी और बहुत ही मज़ेदार सी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको नान के साथ सर्व कीजिएगा या फिर आप इनको राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसको मैंने टर्न कर लिया है। तो इसकी मैरिनेशन वाला काम और जो फ्राई वाला काम है वो पहले ही कर लीजिए। उसके बाद बस जिस दिन आपके घर में dawat हो इस तरह से आपने कॉर्नफ्लोर और एग लगाना है और फटाफट से फ्राई करना स्टार्ट कर देना है। सबको पसंद आने वाली recipe है। माशाल्लाह से देखिए कितना अच्छा सा कलर आ चुका है। इनको निकाल लेते हैं। इसको रायते के साथ या केचप के साथ सर्व कीजिएगा, dawat को चार चांद लग जाएंगे। तो माशाल्लाह से ये recipe बहुत ही मज़ेदार बनती है। आप ज़रूर ये recipe ट्राई कीजिएगा। तो I hope आपको ये recipe अच्छी लगी होगी। recipe अच्छी लगी हो तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इस Eid पर ये recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेहमानों के लिए या अपने लिए कोई स्पेशल बनाना हो तो ये recipe बहुत ही बेस्ट है और बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट से तैयार की गई है। देखिए किस कदर ये जूसी है, बहुत ही टेंडर है और खाने में बहुत ही टेस्टी होगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।